Now chapter number 8 और chapter का नाम क्या है? Emergency vehicle Vehicle मतलब यातायाद के साधन Emergency में जो एक दमज़ुरत पढ़ने पर हमें यूज करने पड़े Number 1, fire engine Fire का मतलब आग अगर कहीं आग लग गई है तो हम किसकी help लेंगे? Fire engine की The next one is helicopter Helicopter का use भी हम emergency में करते हैं अगर हमें कहीं जल्दी जाना है या फिर किसी patient को या किसी भी चीज को जल्दी से हमें एक जगा से दूसरी जगा पहुचाना है Next one is police patrol vehicle Police patrol vehicle क्या है? ये एक कार होती है जिसका योज किसलिए किया जाता है? जिसमें police बैट कर शहरों के या फिर किसी जगा के चकर लगाती है आज कल आपने देखा होगा कि जहाँ पर बहुत जादा भीड़ वाली जगा है वहाँ पर भी police की कार से patrolling होती है और रात को भी सड़कों पर क्या चलती है? पुलिस patrol vehicle चलती है Now the next one is ambulance Ambulance का use किसी patient को hospital तक पहुचाने के लिए किया जाता है बच्चों हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए अगर आप अपने mummy पापा के साथ कहीं बाहर जा रहे हैं तो अगर आपको रास्ते में ambulance मिलती है तो हमें ambulance को रास्ता पॉरन देना चाहिए ये नहीं कि ambulance का रास्ता रोक के खड़े हो जाएं Now the time for answer What is the color of fire engine? Fire engine का color कैसा होता है? Fire engine का color red होता है R.E.D. red Whom do we call when we have an accident? अगर हमारा accident हो गया है तो हम किसे call करेंगे? बताए हम किसे call करेंगे? हम ambulance को call करेंगे हम ambulance में बैठ कर कहां जाएंगे? Hospital So we will write ambulance A-M-B-U-L-A-N-C-E Ambulance Who provide us security in our city? हमारी city में हमें security कौन प्रोवाइट कराता है? हमारी city में security हमें पुलिस प्रोवाइट कराती है Now the time for memories We dial 1112 to call police and 108 to call ambulance अगर कोई emergency है आपको police को बुलाना है तो आप 1112 पर call करेंगे और अगर आपको ambulance को बुलाना है तो उसके लिए आप 108 डाइल करेंगे इन दोनों नमबरों का use बच्चों हमेशा emergency में करना चाहिए ये नहीं कि जब भी आप free बैठे तो आपने इन दोनों नमबर पर call कर दी ये नमबर emergency के लिए होते है